Hello friends, welcome to my channel. I am Akanksha Agrahari. आज मैं आपको जीएस दृष्टि के पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के नेक्स्ट पार्ट पढ़ाने जा रही हूँ और भी इसके कई पार्ट्स आएंगे। इसकी खास बात यह है कि इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है, मीन्स सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से और रे डायग्राम के माध्यम से कवर किया गया है। देखिए, अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस सीरीज को अवश्य देख कर जाएँ, आपको निश्चय इससे लाभ मिलेगा। देखिए, जिन लोगों ने पहले से ये सब्जेक्ट पढ़ा रखा है वह इसको रिवीजन के तौर पर ले सकते हैं, बट जिन लोगों ने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है वो भी ये सीरीज़ देख सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें बहुत ही बेसिक से और बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करके सारे टॉपिक को कवर किया है। देखिए, मेरा टारगेट यही है कि आप कम पढ़िए और आप जो न, जो भी नंबर लाइए मैक्सिमम आउटपुट लाइए। यानी कहने का मतलब है, अगर आप इसका पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का पढ़ने जाएँ तो एक मोटी बुक है जो I S Shankar है या और भी मार्केट मिल जाएगी, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि आप अगर ये सीरीज पूरी देख लेते हैं या ये बुकलेट ले लेते हैं ना आप, तो आपसे जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं ना, देख रहे हैं कितने सारे टॉपिक है, वो भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, जिसमें इसमें से क्वेश्चन मिसलेनियस भी क्वेश्चन बनते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। आप लोग एक बार इसको पढ़कर देखिए और देखिएगा इसमें आपको सब कुछ मिलेगा, जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं हर चीज़। देखिए ओजोन लेयर या बाघ रिजर्व, सब कुछ मिलेगा। मैं आपको सबको सबको धीरे धीरे कवर कराऊंगी। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक से। देखिए, लेक्चर देखने के बाद आप लोग फीडबैक जरूर शेयर करिएगा।
आइए हम लोग देखते हैं सल्फर चक्र। देखिए, अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा था, गैसीय चक्र, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था कि जल चक्र, नाइट्रोजन चक्र, कार्बन चक्र और ऑक्सीजन चक्र, ये सब के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। देखिए, मैं आपको पढ़ा रही हूँ जैव भू रासायनिक चक्र, ठीक है, जैव भू रासायनिक चक्र, जिसमें इसके दो पार्ट हमने बताया था, कौन से, एक है गैसीय चक्र यानी कि गैसियस साइकिल, एक है सेडिमेंटरी चक्र या अवसादी साइकिल। देखिए, इसमें कौन कौन से आते हैं, सल्फर चक्र या फास्फोरस चक्र। आइए मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, हमने अभी तक क्या पढ़ा था, ये गैसीय चक्र के बारे में हमने डिस्कस कर लिया, जिसमें हमने जल चक्र, नाइट्रोजन चक्र, कार्बन चक्र और ऑक्सीजन चक्र, ये सब के बारे में पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे अवसादी चक्र, जिसमें आएगा सल्फर चक्र या फास्फोरस चक्र। फास्फोरस चक्र और सल्फर चक्र, ये दोनों जो एग्जाम्पल हैं अवसादी चक्र के एग्जाम्पल हैं। और क्या पढ़ रहे थे, कौन सा टॉपिक था, जैव भू रासायनिक साइकिल या चक्र, ठीक है। आइए देखते हैं सल्फर चक्र। देखिए, जो हमारा सल्फर है ये हमारे वायुमंडल में हाइड्रोजन सल्फाइड एवं सल्फर डाइऑक्साइड के रूप में ये प्रेजेंट होता है। जो हमारे वायुमंडल में जो सल्फर होता है किसमें प्रेजेंट होता है, एक है ये हाइड्रोजन सल्फाइड और है सल्फर डाइऑक्साइड के। देखिए, वायुमंडल में हमने भी देखा था कि वायुमंडल में भी मिलता है। वायुमंडल में देखा था यहाँ पे फैक्ट्री है, फैक्ट्री में ईंधन ईंधन जलेगा, ठीक है, ईंधन जलेगा, जिससे ईंधन से हमारा क्या निकलेगा, सल्फर गैस निकलेगी, ठीक है। फिर ये क्या करेगी, ऑक्सीजन से रिएक्शन करके सल्फर डाई ऑक्सीजन से रिएक्शन करके क्या क्या बना लेगा, सल्फर डाइऑक्साइड में ये कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे कहाँ से फैक्ट्री वैक्ट्री से जो ईंधन निकलता है तो उससे सल्फर के रूप में, फिर ऑक्सीजन से रिएक्शन करके सल्फर डाइऑक्साइड के रूप में प्रेजेंट होता है। लेकिन जब ये वर्षा होती है तो वो जो गैस होती है ना, वो किसके रूप में आ जाती है, हाइड्रोजन सल्फाइड के रूप में आ जाती है। क्या होता है, जब ये वर्षा होती है तो ये नीचे आ जाती है। ये देख रहे हैं आप, नीचे प्लांट द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, ये मिट्टियों द्वारा भी एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, और फिर इसको बह करके कहाँ चला जाता है, कुछ पार्ट इसमें समुद्र में यानी कि जल निकाय में भी पहुंच जाता है। फिर यहाँ पे हाइड्रोजन से, यानी यहाँ पे वाटर है, वाटर जब सल्फर से रिएक्शन करेगा तो क्या बन जाएगा, हाइड्रोजन सल्फाइड बन जाएगा, ठीक है, हाइड्रोजन सल्फाइड बन जाएगा। तो जो हाइड्रोजन सल्फाइड है, फिर हाइड्रोजन सल्फाइड किसमें चेंज हो जाएगा, सल्फेट में चेंज होकर के। आप देख रहे हैं सल, सल्फेट के फॉर्म में ही पौधे ग्रहण करते हैं। अब यह, अब आप ये देखिए, देखिए थोड़ा आसान है, देखिए ये ये देख रहे हैं सल्फेट, सल्फेट ये पौधों द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया गया है, पौधों द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया गया है, आप देख रहे हैं। और इधर तरफ ये जो सल्फेट है ये खनिज में भी आ गया है और इसको अवशोषण कर लिया गया खनिज द्वारा। फिर यहाँ पे ऑक्सीकरण भी होता है, यहाँ पे देख रहे हैं ऑक्सी क्षेत्र है, अनाक्सी क्षेत्र है, यहाँ पे अनाक्सी क्षेत्र है, तो यहाँ पे ये ऑक्सीकरण भी होता है। फिर ये किसमें चेंज हो जाता है, हाइड्रोजन सल्फाइड में। फिर ये पुनः किसमें चला जाता है, जल में चला जाता है। फिर जल में चले जाने से फिर ये कहाँ बन जाता है, फिर ये हाइड्रोजन सल्फाइड में चला जाता है। फिर ये सल्फ हाइड्रोजन सल्फाइड जो है वो सल्फेट में चेंज होकर के पेड़ में आ जाता है। ये जो चक्र है ये घूमता रहता है। इधर आप देख रहे हैं हाइड्रोजन सल्फाइड है, इसका ऑक्सीकरण करके फिर ये किसमें चेंज हो जाता है, सल्फेट में चेंज हो जाता है। आइए मैं एक बार और आपको बता दे रही हूँ। देखिए जो आप देख रहे हैं वायुमंडल में क्या प्रेजेंट होता है, हमारे सल्फर प्रेजेंट होता है और ऑक्सीजन भी प्रेजेंट होता है। तो ये जब दोनों रिएक्शन करते हैं सल्फर और ऑक्सीजन, तो क्या बन जाता है, सल्फर डाइऑक्साइड बन जाता है। जब ये वर्षा होती है, जब एसिड पढ़ाऊंगी ना तो उसमें उसमें ये मेन मेन कंपोनेंट रहता है, मेन एलिमेंट होता है जो उसके साथ पानी के साथ आता है। तो सल्फर डाइऑक्साइड हो के रूप में ये वर्षा में के रूप में नीचे पृथ्वी पर आता है, ठीक है। फिर ये हमारे कुछ प्लांट द्वारा एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं और कुछ ये हमारे बह कर किसमें आ जाते हैं, जल निकाय में आ जाते हैं। फिर यहाँ पे रिएक्शन करके क्या बनाता है, हाइड्रोजन सल्फाइड बनाता है। फिर हाइड्रोजन सल्फाइड से हमारा क्या बन जाता है, सल्फेट बन जाता है। यही सल्फेट हमारा पुनः किसमें आ जाता है, प्लांट में आ जाता है। या हम ये सल्फेट को हम किसमें कर दें, देखिए सल्फेट का ये अवशोषण हो जाता है हमारा, किसमें अवशोषण होता है, अवशोषण हो जाता है खनिज के रूप में अवशोषण हो जाता है। फिर इसी का किसमें चेंज हो जाता है, हाइड्रोजन सल्फाइड में। फिर इसका निर्मोचन करके जल निकाय में दे दिया जाता है, या फिर इस, इसी, इसी का ऑक्सीकरण करके इसको हम सल्फेट को दे देते हैं। ऑक्सीकरण करके हाइड्रोजन सल्फाइड सल्फेट में चेंज हो जाता है। फिर यही सल्फेट फिर पौधों द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है। तो इसी से हमारा क्या है, ये हमारा एक दूसरे से हमारा क्या है, साइक्लिक फॉर्म में ये हमें मिलता है। तो इसे हम लोग बोलते हैं क्या है, सल्फर चक्र। देखिए जो गैसियस साइकिल थी जिसमें मैंने पढ़ाया था आपको, क्या पढ़ाया है, ऑक्सीजन साइकिल, कार्बन साइकिल और नाइट्रोजन साइकिल, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बस आप सल्फर साइकिल थोड़ा सा बस ऐसे देख लीजिएगा, ठीक है, कि सल्फर कहाँ से निकलता है, वायुमंडल में सल्फर किसके रूप में प्रेजेंट होता है, इससे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। महासागर की सतह में भी पाया जाता है, तो मतलब ये पूछ लिया जाएगा कि सल्फर कहाँ पाया जाता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट साइकिल देखते हैं, फास्फोरस साइकिल। देखिए जो सल्फर साइकिल फास्फोरस साइकिल ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक बार आप इसके ये पूछ लेता है कि इसकी उपस्थिति कहाँ है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। देखिए इसमें जो वायुमंडल में जो फास्फोरस है गैस के रूप में बहुत कम विद्यमान होता है, कि इसमें जो गैसियस फॉर्म में बहुत कम में विद्यमान रहता है। इसका जो प्राकृतिक भंडार कहाँ पाया जाता है, चट्टानों में फास्फेट के रूप में ये पाया जाता है। इसकी जो मुख्य भूमिका क्या है, जीवों के जैविक झिल्लियों, न्यूक्लिक अम्ल तथा कोशिकीय ऊर्जा स्थानांतरण में इसकी मुख्य भूमिका है। इसका जो निर्माण है कवच में किया जाता है। अस्थियां यानी कि कहते नहीं फास्फोरस, कैल्शियम और फास्फोरस भरपूर होना चाहिए, जिसमें अस्थियां हैं वो मजबूत हों, बोलते नहीं हम्म। और क्या है, दांत के संदर्भ में भी हमें फास्फोरस चाहिए, तो ये क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा जीवों के संदर्भ में। देखिए इसका जो निष्कर्षण है, चट्टानों का अपक्षय, अपरदन और जैविक पदार्थों की जीवाणु एवं कवक द्वारा विघटन है। इसके जो घटक हैं कौन कौन से हैं, देखिए जीवद्रव्य पदार्थों जैसे न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लिक अम्ल, फास्फोलिपिड एवं सह एंजाइम और रासायनिक उर्वरक, मानव निर्मित पारितंत्र। देखिए सब कुछ आप याद नहीं कर पाएंगे, तो मैं आपको वही बता रही हूँ जिससे एग्जाम में क्वेश्चन जहाँ से बनते हैं। आप ये याद रखिएगा। वायुमंडल में पता आपको, ये तो पता लगा ले जाएंगे, बहुत कम विद्वान रहता है। प्राकृतिक भंडार और इसका जो निर्माण है, फास्फोरस का निर्माण किन किन चीज़ों में किया जाता है, यह ध्यान में रखिएगा। और हाँ, अगर मुख्य भूमिका मतलब याद रख सकते हो, याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो ये सब ध्यान में आप रखिएगा। घटक भी आप देख सकते हैं, बट इतने इंपॉर्टेंट नहीं है इसके घटक है। आइए हम लोग देखते हैं फास्फोरस चक्र या फास्फोरस साइकिल। ये आप देख रहे हैं कि फास्फोरस हमारे, ये देख रहे हैं कहाँ से, फास्फेट पठार या गुआनो जमाव या जीवाश्म अस्थि जमाव। तो इसका जो उत्पादन होता है घुलनशील फास्फेट के रूप में होता है। किसमें होता है, घुलनशील फास्फेट के रूप में होता है। फिर यही घुलनशील फास्फेट जो होता है हमारा समुद्री जीव एवं मछली के भी बनाता है। और फिर इसके बाद हमारा क्या बनाता है, जो ये हमारा क्या है उथला समुद्री तल है, ये भी हमारा किसमें बनाता है, समुद्री जीव एवं मछली बनाता है, यह ध्यान रखिएगा। अब ये देखिए जो समुद्री जीव एवं मछली है ये जीवद्रव्य संश्लेषण करता है। जीवद्रव्य संश्लेषण करके ये पादप, पादप का निर्माण करता है। वही पादप के द्वारा यही जीवाणु यानी बैक्टीरिया और इसी के द्वारा प्लांट के द्वारा फास्फोराइजिंग जीवाणु करता है। अब वही देख रहे हैं फास्फोराइजिंग जीवाणु के द्वारा भी ये घुलनशील फास्फेट में चेंज होता है। फिर ये घुलनशील फास्फेट फिर समुद्री जीव मछली करता है, फिर जीवद्रव्य संश्लेषण होता है, यानी कि जो साइकिल चक्र है चलती रहती है। फिर आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं जो पादप प्लांट है ये हमारा जीवद्रव्य में गया, जीवद्रव्य में मैंने गया, फिर जीवद्रव्य के द्वारा किसमें गया, जंतु में गया, वही जंतु जीवाणु का भी बनाया। और फिर इसके बाद जंतु, जंतु किसमें बनाया, फास्फोराइजिंग जीवाणु भी बना दिया। फिर यही हमारा जो है ये घुलनशील फास्फेट भी बनाया, ये आप ध्यान में रखिएगा। यही देखिए जंतु ये है अस्थिदंत का है, फिर इसी की जंतु उत्सर्जन करके अस्थिदंत का निर्माण किया, फिर अस्थिदंत के द्वारा ही उथला समुद्री तल, फिर उथला समुद्री तल जो है ये गहराई में विलीनता हो गई, विलीन हो गई। फिर यही हमारा किसमें गया, समुद्री जीव एवं मछली, फिर ये जीवद्रव्य संश्लेषण के द्वारा पादप में गया, पादप में फिर ये जीवद्रव्य, जीवद्रव्य में जंतु, जंतु से फिर ये इसमें गया, इसमें गया, इसमें गया, यानी जो साइकिल है चलती रहती है, आप ध्यान में रखिएगा। देखिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं, बट आपको मैं बता रही हूँ, बस एक बार आप इसको देख लीजिएगा बस कि ये किसमें गया, इतना ध्यान रखिए। ये फास्फेट पठार गुआनो में जमाव द्वारा गया, फिर इसका उत्पादन हुआ फास्फेट घुलनशील फास्फेट के रूप में, फिर ये समुद्री जीव एवं मछली ने इसको ग्रहण किया, फिर जीवद्रव्य संश्लेषण हुआ, इसमें प्लांट है, प्लांट गया, प्लांट से जीवद्रव्य जीवाणु फास्फोराइजिंग जीवाणु, फिर ये जीवद्रव्य के द्वारा जंतु, जंतु द्वारा फिर जीवाणु, फास्फोराइजिंग जीवाणु, फिर ये घुलनशील फास्फेट के रूप में, फिर फिर समुद्री जीव और मछली में गए, फिर यही चक्र चलता रहता है। ये आप बस थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब ये देखिए कुछ हमारे क्या है परीक्षा उपयोगी दृष्टि क्वेश्चन है। देखिए जीवों में फास्फोरस का गैसीय विनिमय, देखिए गैसीय विनिमय नहीं होता है, अभी हमने बताया सेडिमेंटरी होता है, यानी क्या है, इसका अवसादी होता है, ठीक है। तो गैसीय विनिमय जो होता है वो ना के बराबर होता है। देखिए श्वसन के लिए सर्वाधिक उपयोगी पोषक तत्व कौन सी है? आयरन है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण में महत्वपूर्ण योगदान करने वाला तत्व कौन सा है? मॉलिब्डेनम। ये क्वेश्चन पूछा गया, ध्यान रखिएगा। सर्वाधिक नाइट्रोजन की मात्रा वाला उर्वरक कौन सा है? निर्जल अमोनिया। निर्जल अमोनिया। देखिए जो ये क्वेश्चन होते हैं, ये जो परीक्षा उपयोगी दृष्टि, ये इंपॉर्टेंट होते हैं, इसको दो से तीन बार आप रीडिंग जरूर ले लीजिएगा। अब देखिए नेक्स्ट देखिए क्या है, अमोनियम क्लोराइड में नाइट्रोजन पाई जाती है, कितनी पाई जाती है? Twenty six point one seven percent पाई जाती है। पौधे नाइट्रोजन को मृदा से ग्रहण करते हैं। अभी हमने बताया था कि पौधे जो होते हैं नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करते हैं? नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, अमोनिया को नाइट्रेट में परिवर्तित करते हैं, कैसे परिवर्तित करते हैं? नाइट्रोसोमोनास समूह के जीवाणु द्वारा। नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलते हैं किसके द्वारा? जो नाइट्राइट है उसको नाइट्रेट में कैसे चेंज करते हैं? नाइट्रोबैक्टर समूह के जीवाणु द्वारा। देखिए मैं जब नाइट्रोजन साइकिल पढ़ा रही थी तो मैंने आपको उसमें बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। फलों को शीघ्रता से पकाने के लिए प्रयुक्त तत्व कौन सा है? फास्फोरस। तत्व अगर पूछे फास्फोरस, और कोई गैसेस पूछे तो आपको एथिलीन बताएंगे, ठीक है, याद रखिएगा। मृदा से नाइट्रेट का समाप्त होना क्या कहलाता है? मृदा से जो नाइट्रेट का समाप्त होना क्या कहलाता है? बी नाइट्रीकरण। बी नाइट्रीकरण हो जाता है। इसी से जो जो हमारा नाइट्रेट होता है वो फिर गैसियस फॉर्म में चेंज के चेंज होकर वायुमंडल में विलीन हो जाता है, ठीक है। पेयजल में नाइट्रेट की अधिक मात्रा से बच्चों में होने वाला रोग कौन सा है? ब्लू बेबी सिंड्रोम या मिथेनोग्लोबोनीमिया। देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, कई बार डिफरेंट एग्जाम में पूछा गया, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। पेयजल में नाइट्रेट की अधिक मात्रा से बच्चों में होने वाला रोग कौन सा है? या आपसे उसमें दिया है ब्लू बेबी सिंड्रोम या मिथेनोग्लोबोनीमिया, दोनों में से कोई एक लगाएंगे। अब हम देखेंगे नेक्स्ट, देखिए कुछ और है, ये देखिए गैसीय चक्रों की अपेक्षा मंद गति से संपादित होता है, कौन सी? यानी कि गैस चक्र ज़्यादा सम, गति संपादित होता है। यही जो हमारा अवसादी चक्र होता है वो बहुत धीरे धीरे इसकी जो प्रॉफिट होती है बहुत धीरे धीरे होती है। अवसादी चक्र के कौन से उदाहरण दो हैं? फास्फोरस साइकिल या फास्फोरस चक्र और सल्फर चक्र भी हमने देखा था। मृदा में फास्फोरस का प्रमुख स्रोत कौन सा है? एपेटाइट खनिज। कौन सा है स्रोत? एपेटाइट खनिज है। प्रोटीन के निर्माण में एक संघटक कौन सा है? सल्फर। क्या है? सल्फर है। पौधे मृदा में अपनी जड़ों द्वारा आर्थोफॉस्फेट के रूप में ग्रहण करते हैं। क्या ग्रहण करते हैं? फास्फोरस को आर्थोफॉस्फेट के रूप में जो ग्रहण करते हैं वो कौन, किसको ग्रहण करते हैं?
फास्फोरस को। पौधे सल्फर को मृदा से ग्रहण करते हैं, अभी हमने बताया था सल्फेट के रूप में, नहीं सल्फेट आयन के रूप में ये ग्रहण करते हैं। सल्फर को सल्फेट के रूप में ऑक्सीकृत किया जाता है किसके द्वारा, कौन सी बैक्टीरिया है वो, थायो, थायोबैक्टीरियेसी कुल के संश्लेषी जीवाणु द्वारा। सल्फर को सल्फेट के रूप में ऑक्सीकृत किसके द्वारा किया जाता है, कौन सा बैक्टीरिया, थायोबैक्टीरियेसी कुल के संश्लेषी जीवाणु द्वारा किया जाता है। अब देखिए मैं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाने जा रही हूँ, वायुमंडल, जो कि बहुत ही एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। और हाँ, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं, जरूर इससे एक क्वेश्चन जरूर बन जाता है। टॉपिक बहुत ही ईजी है, आप बहुत अच्छे से अगर पढ़ेंगे तो कभी-कभी आपको दो से तीन मिल जाते हैं। आप अगर पीसीएस के, जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लगा रहे होंगे या पीसीएस के, या आप लगा रहे होंगे Ghatnachakra Purvavlokan से, तब आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही। एक साल में दो से तीन बार क्वेश्चन बन गए हैं। आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि बताइए कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बाद तीसरा कौन सा वायुमंडल में गैस पाया जाता है, तो कौन सा पाया जाता है, आर्गन पाया जाता है। और आपसे भी पूछ लिया जाता है कि वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है, ओजोन मंडल को किस परत में पाई जाती है, हाँ, प्लेन के, जो प्लेन होते हैं या मौसमी घटनाएं होती हैं वो किस मंडल में या किस, किस परत में पाए जाते हैं या किस मंडल में पाए जाते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, तो ये टॉपिक आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। आइए हम लोग देखते हैं। देखिए वायुमंडल, सबसे पहले हम इसकी देखते हैं परिभाषा या डिफिनीशन इसकी क्या है। देखिए पृथ्वी के परितः विद्यमान वायु या गैसों का समूह, यानी कि जो पृथ्वी जो हम लोग देख रहे हैं, जो हमारे, ए, हमारे परितः, हमारे आसपास जो हमारा क्या है गैसों का समूह है, वो हमारा क्या कहलाता है, वायुमंडल। देखिए वायुमंडल में मुख्य रूप से क्या कौन सी गैसें पाई जाती हैं, सबसे पहले नाइट्रोजन पाई जाती है, जो कि इसका परसेंटेज रहता है अठहत्तर प्रतिशत रहते हैं नाइट्रोजन। वही ऑक्सीजन की अगर हम बात करें तो ऑक्सीजन रहता है, ऑक्सीजन को मेनली हम लोग इक्कीस प्रतिशत बोलते हैं लगभग, क्योंकि ये बीस, बीस दशमलव पंचानवे प्रतिशत है। फिर इसके बाद हमारा क्या आता है, आर्गन आता है जीरो पॉइंट, जीरो पॉइंट तिरानवे प्रतिशत। फिर इसके बाद क्या आता है, कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए आपके एग्जाम में एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ था कि बताइए नाइट्रोजन ऑक्सीजन के बाद तीसरा कौन सा एलिमेंट है जो कि वायुमंडल में पाया जाता है, तो कौन सा आप बताएंगे, आर्गन है। ये आप क्रम याद रखिएगा, नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है, फिर ऑक्सीजन पाया जाता है, फिर आर्गन पाया जाता है, फिर इसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है। फिर अगर आपको याद करना है तो नियान भी याद रखिएगा, क्योंकि कभी कभी पूछ लेता हूँ। फिर मीथेन, ये आप थोड़ा ध्यान में रखेंगे तो आप एक दो बार पढ़ेंगे ना तो आपको ध्यान में रह जाएगा। लेकिन हाँ, इसकी आप पूरा परसेंटेज कितना है, अठहत्तर है, इसके क्या है बीस यानी कि इक्कीस भी देगा तो आप लगा लेंगे। आर्गन कितना है जीरो पॉइंट नाइन थ्री है, कार्बन डाइऑक्साइड 0.04 है, आप ऐसे ध्यान रखिएगा। नियान की क्या है, 0.018 है, मीथेन की तो और उससे कम है, फिर हाइड्रोजन की और कम है, सबसे कम हमारा क्या है, क्रिप्टॉन, क्या है, क्रिप्टॉन है। और हीलियम, हीलियम हाइड्रोजन के बाद आता है। हाइड्रोजन के बाद क्या सबसे क-, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के बाद सबसे कम कौन से हमारे हैं, हीलियम है, हीलियम के बाद क्रिप्टॉन है, याद रखिएगा, ठीक है। ये, ये बहुत कम पूछा जाएगा, लेकिन एक बार क्या होता है ना, कभी पूछ लिया, क्योंकि अब आप देख रहे हैं ना पेपर बनाने का ट्रेंड थोड़ा बदल रहा है, पता नहीं कहाँ से क्वेश्चन आ जा रहे हैं, तो थोड़ा सा अगर आप, अ, सिलेबस को कवर किए रहेंगे ना, तो क्योंकि सिलेबस से बाहर तो आएगा ही नहीं, लेकिन तो क्वेश्चन पूछने का थोड़ा ट्रेंड बद-, बदल रहा है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं, तो ये सभी थोड़ा ध्यान में आप रखेंगे, अगर आ गया तो आप से क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक है, याद रखिए। एक बार और रिपीट करवा दे रही हूँ, nitrogen, oxygen, argon, carbon dioxide, neon, मेथा-, methane, hydrogen, helium, फिर क्रिप्टन, ये हमारा वायुमंडल में प्रमुख गैसें और उनकी मात्रा क्रम है। अब देखिए वायुमंडल की जो संरचना है, इसमें दो संरचना है, एक समताप मंडल है जिसे बोलते हैं होमोस्फीयर, एक है विषम मंडल जिसे बोलते हैं हेटेरोस्फीयर। देखिए जो समताप मंडल है ये क्या है, पृथ्वी की सतह से 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक, कितना है, पृथ्वी की सतह से 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक है। और जो ये नब्बे से, नब्बे से छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई तक क्या है, विषम मंडल है, ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, विषम मंडल है। अब देखिए इसमें कौन सी होती है, सम, अ, मंडल में उपस्थित सभी गैसें आपस में घुली अवस्था में मिली होती हैं, लेकिन इसमें कौन सी होती है विषम मंडल में उपस्थित सभी गैसें पृथक पृथक परतों के रूप में, रूप में भिन्न ऊंचाइयों में रहती है। ये है, अ, सममंडल और विषम मंडल, ठीक है, ध्यान रखिएगा, लेकिन इससे क्वेश्चन बनते नहीं हैं। अब देखिए इसमें क्या है, वायुमंडल विभिन्न प्रकार की गैसों, जलवाष्प एवं धूल कणों से बना है। जो वायुमंडल जो हमारा है, अभी हमने उसमें गैस के बारे में तो पढ़ लिया, कौन कौन सी गैस हैं, प्रमुख कौन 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 प्रमुख जो गैसें कौन कौन से हैं, nitrogen, oxygen, argon, carbon dioxide, neon, helium, ozone, ozone भी पाई जाती है, ठीक है, ओजोन भी पाई जाती है, ओजोन, हाइड्रोजन, क्रिप्टॉन, ठीक है, मीथेन भी है, यहाँ पे मिस हो गया, मीथेन भी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये हमारे प्रमुख गैसें हैं। और देखिए ये जो है हमारा वायुमंडल का जो संगठन है हमारे कौन कौन से पाए जाते हैं वायुमंडल में, विभिन्न प्रकार की गैसें, जलवाष्प, क्या है, जलवाष्प है। और क्या है इसमें, धूल कणों से बना, धूल कण कौन कौन से हैं, जो धूल कण होते हैं वायुमंडल का संगठन स्थिर नहीं है। इसमें जो है हमारा क्या है, जो धूल कण है हमारा क्या है, वायुमंडल का जो संगठन स्थिर नहीं है। इसमें धूल के कण हैं, डस्ट पार्टिकल, राख के कण, कार्बन कण, रासायनिक कण और रेशे, ये सब हमारे क्या है, आर्द्रता ग्राही कण यानी हाइग्रोस्कोपिक पार्टिकल है ये, ठीक है। अब आप देख रहे हैं ये समय एवं स्थान के साथ बदलता है, ठीक है। बस आप इतना ध्यान रखिएगा, गैसें कौन कौन सी और डस्ट में कौन कौन सी आएंगी, ये आप ध्यान में रखिएगा।
अब आइए नेक्स्ट देखिए, वायुमंडल का हमारा महत्व क्या। अगर सोचो वायुमंडल ना होता तो क्या होता, अगर हमारे अर्थ में पृथ्वी में वायुमंडल ना हो तो क्या हो, तो क्या हो, आप देख रहे हैं दिन के समय अगर होगा तो बहुत ज़्यादा गर्मी और ठंडी, और वो रात के समय बहुत ज़्यादा ठंड हो जाएगी, क्योंकि जो वायुमंडल है ये हमारे पृथ्वी के लिए कंबल का काम करता है। क्या करता है, देखिए दिन के समय क्या करते हैं, धूप आता है, धूप, धूप आती है, सनरेज आती है, तो सनरेज जितनी होती है ये एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, डस्ट पार्टिकल ये सब तो एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। और फिर जब ये रात होती है, मतलब धीरे सन चला जाता है, तो कुछ, क्योंकि कुछ ही हमारा क्या है, कुछ ही ये, ये हमारे जो वातावरण से बाहर निकलते हैं, लेकिन कुछ ही एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। वही जो एब्जॉर्ब कर लिया जाता है वो हमें गर्मी फील कराता है। जब रात होती है तो वही हमें गर्मी फील होती है, यानी कि ना ज़्यादा ठंडी होती है ना ज़्यादा गर्म होता है। तो ऐसे हमारा जो है इसका संतुलन बना रहता है। आप देख रहे हैं, ये देखिए वायुमंडल का महत्व क्या है। ये ऑक्सीजन संपूर्ण प्राणी जगत के लिए महत्वपूर्ण है। जो ऑक्सीजन है आप देख रहे हैं, ऑक्सीजन हमारे संपूर्ण प्राणी जगत के लिए महत्व है। उसी प्रकार जो जैसे ऑक्सीजन महत्व है, उसी प्रकार प्लांट के लिए कार्बन डाइऑक्साइड भी उपयोगी है। ऑक्सीजन भी उपयोगी है और कार्बन डाइऑक्साइड भी उपयोगी है। धूल कर वर्षण के लिए अगर उसमें क्योंकि वायुमंडल रहेगा तो क्योंकि वायुमंडल में ऑक्सीजन पाया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड, धूल कण भी, धूलकण हमारे वर्षा के लिए महत्व है। जलवाष्प की मात्रा प्लांट एवं जीव जगत के लिए भी महत्वपूर्ण है। ओजोन परत जो ओजोन लेयर होती है वो हानिकारक पराबैंगनी किरणों से इसकी रक्षा करते हैं। ठीक है, तो मैं आपको बता रही हूँ कि वायुमंडल का महत्व क्या है। अब देखिए इसके क्या है, अब देखिए इसके क्या है, हमारे कौन कौन से है ये, ये इसकी परत है, कौन कौन से लेयर है। ये देखिए पहले मैं आप डायग्राम के थ्रू समझ लीजिए कौन कौन से मंडल पाए जाते हैं, कितने मंडल हैं और ये कितने किलोमीटर तक पाए जाते हैं। ये अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आपको जो थ्योरी पार्ट है आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए आइए देखते हैं, ये आप देख रहे हैं ये हमारा कौन सा मंडल है, एक हमारा क्षोभ मंडल है, एक समताप मंडल है, एक आप देख रहे हैं मध्य मंडल है, मध्य मंडल यहाँ पे आप देख रहे हैं आयन मंडल या बहिर्मंडल। ठीक है, ये हमारे मंडल हैं, आप ध्यान में रखिएगा। आप देख रहे हैं आप इसके ध्रुवों पर कितनी लंबाई है, आप देख रहे हैं जो क्षोभ, अगर हम एक एक करके लाई बात करते हैं, मैं आपको यहीं पे दिखा दे रही हूँ। आप देख रहे हैं, ये देखिए डायग्राम के थ्रू आपको कुछ भी याद नहीं करना है। देखिए जहाँ पे आपको रटना नहीं होगा, याद नहीं करना हो, वहाँ मैं आपको डायग्राम के थ्रू या वैसे आपको समझा दूंगी, लेकिन जहाँ पे आपको जो फैक्ट होगा वो तो आपको याद ही करना पड़ेगा, वो सब कुछ आप ही करना पड़ेगा। मैं आज में थोड़ा बहुत उसमें बता सकूँगी और कुछ नहीं कर पाऊँगी। देखिए इसमें आपको क्या है, देखिए इसमें हम इस लोग स्टार्ट करते हैं क्षोभ मंडल। देखिए क्षोभ मंडल आप देख रहे हैं, ये हमारी ये हमारी सबसे वायुमंडल की सबसे निचली परत है। कौन सी है? सबसे निचली परत, वायुमंडल की सबसे निचली परत है। आप लोग देखते होंगे कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ता है उसी साथ तापमान जो हमारा होता है, टेम्परेचर घटता है। आप देख रहे हैं जैसे पहाड़ों पे आप जाते हैं तो जो वहाँ के जो ऊंचाई पहुँच जाते हैं तो वहाँ का जो टेम्परेचर है वो घटता है, मतलब आपको ठंड का की फीलिंग होती है। ठीक है,
तो ध्रुवों पर है इसकी जो, इस, इसकी जो ऊंचाई है लगभग 8 किलोमीटर है। वही जो विषुवत वृत्त से इसकी जो ऊंचाई है 18 किलोमीटर, आप यहाँ देख रहे हैं 18 किलोमीटर लगभग है विषुवत रेखा पर इसकी ऊंचाई है। अब देखिए जितनी भी मौसमी घटा घटनाएं होती हैं, मतलब जो घटनाएं इन the sense मतलब जितनी भी मौसमी परिवर्तन होते हैं, जिसमें वर्षा हो गया, ठीक है, वर्षा हो गया, कोहरा हो गया और ओला वर्षा हो गया, फॉग हो गया, ये सब जितनी भी घटनाएँ होती है हमारे सब क्षोभ मंडल में ही पाए जाते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि इनमें जो वायु होती है कभी भी शांत नहीं होती है, इसलिए क्षोभ मंडल में कभी भी ये क्या है प्लेन हम लोग या वायुयान इसमें उड़ा नहीं सकते, क्योंकि इसमें मौसमी घटनाएं होती हैं जिससे प्लेन क्रैश होने का ज़्यादा खतरा रहता है। जो भी प्लेन उड़ाए जाते हैं ये ओजोन मंडल में ही उड़ाए जाते हैं, ये क्वेश्चन बना हुआ है। तो बस इतना, इसमें इतना ध्यान रखिए, ये क्षोभ मंडल जो है ये वायुमंडल की सबसे निचली परत है। जो ध्रुवों पर इसकी जो लंबाई है 8 किलोमीटर है, लेकिन जो विषुवत वृत्त पर लगभग इसकी लंबाई कितनी है 18 किलोमीटर है। और ऊंचाई के साथ जो इसका तापमान है वो घटता है, ठीक है, घटता जाता है। और इसमें ही सारी जो मौसमी परिवर्तन होता है इसी मंडल पर होता है, ये याद रखिएगा। अब नेक्स्ट हम देखेंगे ओजोन मंडल। कौन सी? ओजोन मंडल। देखिए जो इसका विस्तार है आप देख रहे हैं यहाँ तक क्षोभ मंडल हुआ। ये क्षोभ मंडल के परत के रूप में ये क्या है, क्षोभ मंडल के के परत के रूप में इसका जो संकेंद्रण होता है लगभग ये होता है 15 से 35 किलोमीटर के जो ओज-, ओजोन परत का जो संकेंद्रण होता है, एक बार क्वेश्चन पूछा गया है कि ओजोन परत का जो संकेंद्रण होता है वो किस, कितने किलोमीटर तक होता है, तो आप क्या बताएंगे, लगभग होता है 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई, ऊंचाई तक होता है ओजोन परत का, याद रखिएगा। तो जो इसका जो विस्तार है ये कहाँ से होता है, क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा से, यानी कि यहाँ से, यहाँ से आप देख रहे हैं 50 किलोमीटर तक होता है, ये आप ध्यान रखिएगा। आप देख रहे हैं, देखिए निचली परत यहाँ तक जो हमारे तापमान होते हैं, यहाँ तक जो तापमान होते हैं ये यहाँ तक समान होते हैं, लेकिन जैसे जैसे ऊंचाई के साथ जो तापमान होता है बढ़ता है, घटता नहीं है, बढ़ता है। यहाँ तक जो तापमान होते हैं ये समान होते हैं, लेकिन फिर जैसे जैसे क्या होते हैं वे हमारा तापमान बढ़ता है। और देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे कोई भी मौसमी घटनाएं नहीं होती, ओजोन मंडल में कोई भी मौसमी घटनाएं नहीं होती हैं, वायु क्षैतिज चलती है और इसमें जो प्लेन होते हैं इसी, इसी सीमा में चलाए जाते हैं, ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। देखिए इसको, अ, ओजोन मंडल बोलते हैं, ओजोन मंडल या समताप मंडल, ठीक है। आपसे क्या पूछा जाएगा, समताप मंडल, समताप मंडल, ठीक है, ओजोन मंडल या समताप मंडल। हमेशा क्वेश्चन आता है समताप मंडल के रूप में, समताप मंडल बोलो या इसका इंग्लिश भी याद रखना, कभी-कभी आपसे पूछ लिया जाता है, इसके इंग्लिश के रूप में दे दिया जाता है स्ट्रेटोस्फीयर।
ठीक है, क्षोभ मंडल क्या हो गया? ट्रोपोस्फीयर, और समताप मंडल स्ट्रेटोस्फीयर। अब देखिए नेक्स्ट मंडल हम देखेंगे मीसोस्फीयर या मध्य मंडल। क्या है? मध्य मंडल। ये वायुमंडल की तीसरी परत है। इसके आप देख रहे हैं 50 किलोमीटर से 80 किलोमीटर तक का इसका विस्तार है। देखिए उल्का पिंड इस में आने पे यहाँ पे जल जाते हैं, और उल्काएं यहाँ आती हैं तो मध्य मंडल में ही जल जाते हैं। इसकी जब ऊंच-, देख रहे हैं ऊंचाई के साथ तापमान फिर ये घटता है। देखिए यहाँ पे भी घटता है, यहाँ पे बढ़ता है, पहले धीरे समान रहता है, फिर धीरे धीरे यहाँ पे बढ़ता है। ये आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा, बस आप इतना ध्यान में रखिएगा। अब देखिए क्या है नेक्स्ट मंडल, आयन मंडल। क्या है? आयन मंडल। वायुवान की चौथी परत कौन सी है? आयन मंडल। देखिए आयन मंडल में क्या है, इस परत की जो ऊंचाई होती है 80 से लगभग 400, इसको यहाँ पे मेजरमेंट कर लो, 400 किलोमीटर तक होता है आयन मंडल का जो विस्तार होता है। इसमें क्या होता है, इसमें रेडियो तरंगे जो होती हैं परिवर्तित होकर ये हमारे क्या है, पृथ्वी पर आ जाती। क्या है, रेडियो, रेडियो तरंगे आयन मंडल से ही परिवर्तित होकर पुनः पृथ्वी पर लौट आती हैं आयन मंडल में ही, आप ध्यान में रखिएगा। वायु में विद्युत आवेशित तरंगे भी इसमें प्रभावित होती हैं, ये आयन मंडल। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, सबसे ऊपरी परत कौन सी है, बाह्यमंडल। बाह्यमंडल है ये वायुमंडल की सर्वोच्च परत है, ठीक है। इसमें क्या गुरुत्वाकर्षण जो प्रभाव होता है बहुत कम होता है, जो ग्रे-, जो इसमें ग्रेविटेशनल फोर्स होता है बहुत कम होता है, जिसके कारण जो गैसेस होते हैं बहुत ही विरल होते हैं। वायु का जो घनत्व होता है, डेंसिटी होती है, ये बहुत कम होता है, ये याद, याद रखिएगा। ये आप देख रहे हैं और इसमें आप देख रहे हैं संचार उपग्रह छत्तीस हज़ार किलोमीटर ऊंचाई पर बहिर्मंडल में होता है। संचार उपग्रह कहाँ पे है? छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर बाह्यमंडल में ये प्रेजेंट होते हैं। देखिए मैं जितना भी इंपॉर्टेंट था मैंने आपको बता दिया, इससे क्वेश्चन बनते हैं, आप एक दो बार इसको रिपीट करके जरूर देख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान में रखिएगा। आइए मैं आपको एक्सप्लेन करके बताती हूँ एक एक मंडल। देखिए इसका क्या है, क्षोभ मंडल, या इसको देखिए आपके एग्जाम में परिवर्तन मंडल तो नहीं पूछता है, लेकिन ध्यान ले रख लीजिएगा, आपसे क्वेश्चन बनता है क्षोभ मंडल और इसका इंग्लिश भी ट्रोपोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर अभी मैंने बताया ये। अब बस आपको ध्यान जो मैंने आपको बताया ना उसको बस आप विजुलाइज करिए, जो मैंने आपको बताया है ना उसको आप इमेजिन करिए, ठीक है। तो वायुमंडल की सबसे ये निचली परत है। ऊंचाई विषुवत वृत्त पर लगभग 18 किलोमीटर है एवं ध्रुवों पर लगभग 8 किलोमीटर है। देखिए इसमें सभी प्रकार के मौसमी परिवर्तन होते हैं, जिसमें वर्षा, कोहरा एवं ओला वर्षण होते हैं। वायु कभी शांत नहीं रहती है, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट देखिए, और हाँ देख रहे हैं ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ प्रत्येक 165 मीटर की ऊंचाई पर 1 डिग्री सेल्सियस घटता है। बस आप इतना ध्यान रखिए कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ता है वैसे वैसे इसकी जो, अ, टेम्परेचर है वो घटता है। अब नेक्स्ट देखिए समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर, इसका जो विस्तार है क्षोभ मंडल की ऊपरी परत से पा-, 50 किलोमीटर तक इसका विस्तार है।
और देखिए ओजोन, ओजोन के परत के रूप में ये संकेंद्रण निचले भाग में 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई के मध्य पाया जाता है। ये एक बार पूछा गया कितने किलोमीटर पाया जाता है ओजोन परत का, ओजोन का परत के रूप में संकेंद्रण ये पाया जाता है 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई के मध्य। अब नेक्स्ट देखिए, इसमें किसी प्रकार की मौसमी घटनाएं नहीं होती है, वायु क्षैतिज चलती है यानी कि हॉरिजॉन्टल चलती है। वायुयानों की उड़ाने के लिए इसमें आदर्श दशाएँ होती है, वायुयान यहीं चलती है। और आप देख रहे हैं इसमें निचले भाग में 20 किलोमीटर तक की ऊंचाई जो तापमान होता है लगभग समान होता है, लेकिन इसमें इसमें ऊंचाई बढ़ने से टेम्परेचर भी इंक्रीज होता है, यह भी आप ध्यान में रखिएगा इस मंडल में। अब देखिए नेक्स्ट मंडल कौन सा, मध्य मंडल या मीसोस्फीयर। ये वायुमंडल की तीसरी परत है, इसमें देख रहे हैं इसकी ऊंचाई धरातल से लगभग 50 से 80 किलोमीटर है। उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में कमी आती है। 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान, तापमान 0 डिग्री सेल्सियस से माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक नीचे चला जाता है, यानी कहने का मतलब है मध्य मंडल में भी डिक्रीज कर जाता है। अब नेक्स्ट देखिए आयन मंडल, ये आयनोस्फीयर, ये वायुमंडल की चौथी परत है। एक बार क्वेश्चन पूछा गया कि बताइए विद्युत तरंगें किस मंडल से परिवर्तित होकर पृथ्वी, पृथ्वी पर पुनः लौट आती, तो कौन सा मंडल है, वो आयन मंडल है। ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में भी इसमें भी इंक्रीज होने लगती है। इसकी जो परत की ऊंचाई है लगभग धरातल से 400 किलोमीटर होती है। इसका जो विस्तार है 80 से 400 किलोमीटर तक होती है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। देखिए नेक्स्ट कौन सा है, बहिर्मंडल या एक्सोस्फीयर। ये देखिए वायुमंडल की सर्वोच्च परत है। इसे मैंने बताया था कि इसमें जो ग्रेविटेशनल फोर्स है यानी गुरुत्वाकर्षण जो बल है या गुरुत्वाकर्षण है, इसके प्रभाव की कमी हो जाएगी, जिसके कारण जो गैसें होंगी अति विरल हो जाएंगी, वायु का घनत्व बहुत कम हो जाएगा। और इसी मंडल में संचार उपग्रह मतलब छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर विद्यमान रहते हैं, यह ध्यान में रखिएगा। देखिए कुछ क्वेश्चन है, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए ओजोन छिद्र का सर्वाधिक निर्माण पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है, अंटार्कटिका के ऊपर। ओजोन छिद्र का सर्वाधिक निर्माण कहाँ ओजोन छिद्र ज़्यादा पाया जाता है, अंटार्कटिका के ऊपर पाया जाता है। C F C, halogens, nitrous oxide, ethane, halogen इत्यादि गैसें उत्तरदायी। किसके लिए उत्तरदायी है, जो आप सी एफ सी यूज कर रहे हैं, halogen, nitrous oxide, ethane, halogen इत्यादि गैसें, ये ओजोन परत के क्षरण के लिए, जो ओजोन परत जो की लेयर पतली हो रही है, क्षरण हो रही है, इसी के लिए ये गैसें उत्तरदायी हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया है, यह ध्यान में रखिएगा। क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हैलोजन तथा कार्बन टेट्राक्लोराइड, कार्बन टेट्राक्लोराइड तीनों ही पदार्थ क्या है, ओजोन रिक्ति कारक के लिए, यानी कि ओजोन कारक के ओजोन परत क्षरण के लिए भी उत्तरदायी है, ये भी ध्यान रखिएगा। देखिए जो क्वेश्चन आए हुए हैं ये सब पूछे गए हैं, तो इसको ध्यान दीजिए। ओजोन का अवक्षय करने वाले पदार्थों के प्रयोग पर नियंत्रण करने और उन्हें चरणबद्ध रूप से प्रयोग बाहर करने या फ्रीजिंग आउट के मुद्दे से संबंध कौन सा है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। यानी कहने का मतलब है कि जो मॉन्ट्रियल को प्रोटोकॉल है ये किससे रिलेटेड है, ये किससे संबंध है? ओजोन के अवक्षरण करने, ओजोन, ओजोन के अवक्षरण ओ थ्री होता है, ओजोन के अवक्षरण या सॉरी ओजोन का अवक्षय करने वाले पदार्थों के प्रयोग में उसको जो, जो पदार्थ हो, जो गैसेस यूज होते हैं उसके नियंत्रण कंट्रोल के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बनाया गया है। अब देखिए ओजोन परत संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? कई बार पूछा गया है, 16 सितंबर को मनाया जाता है। सर्वप्रथम वर्ष 1950, सर्वप्रथम वर्ष 1985 में टोटल ओजोन मैपिंग स्पेक्ट्रोमीटर की मदद से अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र का पता लगाया था। किसने लगाया था? ब्रिटिश अंटार्कटिक सर्वे दल ने। किसने? ब्रिटिश अंटार्कटिक सर्वे दल ने पता लगाया था। नेक्स्ट देखिए, क्लोरीन, फ्लोरीन एवं कार्बन से बना मानव निर्मित पदार्थ कौन सा है? क्लोरीन, फ्लोरीन एवं कार्बन यानी सी एफ सी, ये कौन सा है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। देखिए जो हमारा रेफ्रिजरेटर एवं अब मतलब फ्रिज और एसी यंत्रों में जो ठंडक के रूप में या शीतकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है वो क्या है, कौन सी गैसेस हैं? क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। यही जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है यही जो हमारे उत्तरदायी होती है, किसमें उत्तरदायी होती है? ये सब हमारे ओजोन परत के क्षीण होने में उत्तरदायी करते हैं। अब देखिए समताप, नेक्स्ट देखिए क्या है, समताप मंडल में ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से विनियमित किया जाता है किसमें? नाइट्रोजन ऑक्साइड द्वारा। जो समताप मंडल में है जो ओजोन के स्तर को प्राकृतिक रूप से विनियमित किया जाता है किसके द्वारा? नाइट्रोजन डाइऑक्साइड द्वारा किया जाता है। ओजोन परत की सबसे ज़्यादा मोटाई किसमें रहती है? जो जो मोटाई होती है सबसे ज़्यादा कहाँ पे रह, कब रहती है? बसंत ऋतु में सबसे ज़्यादा इसकी मोटाई रहती है। ये क्वेश्चन पूछा गया, ये आप ध्यान में रखिएगा। देखिए अभी पूछा गया है ओजोन परत को मापा जाता है डॉब्सन इकाई में, ठीक है। जीरो डिग्री सेल्सियस तथा एक एटीएम दाब पर शुद्ध ओजोन परत की जीरो पॉइंट जीरो वन मिमी की मोटाई बराबर होती है किसके द्वारा? एक डॉब्सन यूनिट के द्वारा। किसके द्वारा होती है? जीरो पॉइंट जीरो वन मिलीमीटर की मोटाई बराबर होती है किसके द्वारा? एक डॉब्सन यूनिट के बराबर होती है। कि किसके बराबर होती है? एक डॉब्सन यूनिट के बराबर होती है। ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनने वाली गैस कौन सी है? यानी कि एक ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन, कौन सी गैस मिल जाएगी? ओ थ्री, यानी कि ओजोन मिल जाएगी। ओ थ्री मैंने बताया था, ओजोन ओ थ्री होता है, ठीक है। ऊपरी वायुमंडल में ओजोन परत के रूप में ओजोन गैस सूर्य के पराबैंगनी विकिरण या अल्ट्रावायलेट किरणों से पृथ्वी पर जीवन को बचाती है, जबकि जमीन की सतह के ऊपर अर्थात निचले वायुमंडल में यह एक खतरनाक प्रदूषक है। देखिए जो हमारे ऊपरी वायुमंडल में पाए जाते हैं, जो हमारे वायुमंडल में ऊपरी पाए जाते ओजोन जो गैस होते हैं, ये एक लाभदायक होती है, लेकिन वही जो निचली निचली वायुमंडल में पाए जाते हैं, ये एक खतरनाक प्रदूषक क्या है, खतरनाक प्रदूषक। ये भी क्वेश्चन बने हैं, मैंने आपको बताया जो वन लाइनर जो क्वेश्चन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसको देख लीजिएगा। अब नेक्स्ट देखिए, सूर्य से निकलने वाली तरंगे कौन सी हैं? सूर्य से सूक्ष्म तरंगे जैसे गामा, एक्स किरणें, पराबैंगनी किरणें इत्यादि। कौन कौन सी हैं सूर्य से निकलने वाली तरंगे हैं? सूक्ष्म तरंगे जैसे सूक्ष्म तरंगे निकलती हैं सूर्य से, सूर्य में जैसे उसमें दिखाई नहीं देता, गामा किरणें, एक्स किरणें, पराबैंगनी किरणें इत्यादि। पृथ्वी से परिवर्तित तरंगे कौन से हैं? दीर्घ तरंगे पृथ्वी से तरंग परावर्तित तरंगे हैं। क्षोभ मंडल में प्रत्येक 165 मीटर की ऊंचाई पर तापमान लगभग एक डिग्री सेल्सियस घट जाता है। तापमान गिरावट की यह औसत दर क्या कहलाती है? देखिए, तापमान की सामान्य गिरावट की दर क्या कहलाती है? तापमान की सामान्य गिरावट की दर, normal lapse rate of temperature. आप देख रहे हैं कि जब क्षोभ मंडल में जो ऊंचाई प्रत्येक मतलब ऊंचाई बढ़ने पर तापमान घटता है, तो जो तापमान कितना घटता है, 165 मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेल्सियस घट जाता है। तो जो गिरावट का औसत दर क्या कहलाती है? तापमान की समान गिरावट की दर कहलाती है। पृथ्वी की सतह से अंतरिक्ष की ओर, पृथ्वी की सतह से अंतरिक्ष की ओर ऊर्ध्वाधर जाने पर वायुमंडलीय दाब तीव्रता से घटना है। जो वायुमंडलीय जो प्रेशर होता है वो जल्द बहुत तेजी से घटता है। अगर आप पृथ्वी से कहाँ जा रहे हैं, अंतरिक्ष की ओर जा रहे हैं, वो भी वर्टिकल जा रहे हैं, तो इसका जो प्रेशर होगा वो घटता है। मौसम की सभी घटनाएं कहाँ कहाँ घटित होती है? क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फीयर में घटित होती है, अभी हमने बताया है। वायुयानों की उड़ाने के लिए आदर्श परत कौन सी है? समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर है, स्फीयर है। ये आप सब ध्यान में रखिएगा। ये देखिए, ये भी थोड़ा सा डायग्राम है, आप बस इसको एक बार ध्यान दे लेंगे, हो गया। अभी आपने देखा था, बस थोड़ा सा इसमें ग्राफ के थ्रू दिया हुआ है। ये आप देख रहे हैं, ये ये ए एन स्ट्रेहटर के अनुसार क्या है इसका, आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये यहाँ पे आपने देखा ये क्षोभ मंडल, ये ये हमारे यहाँ पे क्या है, क्षोभ मंडल है। यहाँ पे ट्रोपोस्फीयर है, ये हमारा समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर है। फिर समताप मंडल सीमा है, ये ओजोन परत यहाँ पे हमारी पाई जाती है। सम जो ओजोन परत है, आप देख रहे हैं कि पंद्रह से पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर की ऊंचाई तक ओजोन लेयर पाई जाती है, यानी कि समताप मंडल का हमारा कितना यहाँ से यहाँ तक है इसका विस्तार। फिर हमारा क्या आता है, मीसोस्फीयर या मध्य मंडल, यहाँ पे आप देख रहे हैं। फिर जो मीसो मंडल यहाँ मध्य मंडल, फिर इसके बाद हमारा क्या आता है, यहाँ पे हमारा आयन मंडल आता है। इसमें देख रहे हैं रेडियो जो वेव होती है वो टकरा करके फिर सीधे वापस आ जाती है। ये ठीक है, आपको बस वही चीज़ याद रखना है, ये बस ऐसे ग्राफ है। ये आप देख रहे हैं वायुमंडल की सबसे निचली परत क्या है, आप देख रहे हैं मौसम की मौसम की प्राय सभी घटना जो बादल, ओला, कोहरा, तुषार, मेघगर्जन, आंधी, तूफान, विद्युत प्रकाश आदि क्षोभ मंडल में ग्रसित होती, वो घटित होती है। देखिए मैंने आपको बताया जो भी मौसम में परिवर्तन होता है वो सब अगर कोई भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आप सब क्या लगाएंगे, क्षोभ मंडल लगाएंगे, क्षोभ मंडल या हमारे क्या ट्रोपोस्फीयर लगाएंगे। ठीक है, ऊंचाई अभी बताया था हमने कि ए, कितने बढ़ती ऊंचाई के साथ एक किलोमीटर पर छः दशमलव कितने छः दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस की दर से तापमान में कमी आती है, वही एक सौ पैंसठ किलोमीटर लगभग आप ध्यान में रखिएगा। आप देखिए और देखिए क्वेश्चन आप देखिए, देखिए क्षोभ मंडल की बढ़ती, देखिए क्षोभ मंडल की बढ़ती ऊंचाई के साथ प्रति एक किलोमीटर पर तापमान की कितनी कमी आती है, 6.5 डिग्री सेल्सियस की कमी आती है। देखिए वहाँ पे पूछा गया था मीटर, शायद मैंने सब किलोमीटर बताया हो तो आप ध्यान रखिएगा कि 165 मीटर पर हमारा कितनी सेल्सियस की बढ़ती है, तो 165 मीटर पर, 165 मीटर की ऊंचाई पर ये बढ़ता है एक डिग्री सेल्सियस पर, कितना एक डिग्री सेल्सियस बढ़ता है। लेकिन यहाँ पे एक किलोमीटर पूछा है तो आप क्या बताएंगे, six, six, six point five degree Celsius के तापमान में कमी आती है, आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए ट्रोपोस्फीयर या क्षोभ मंडल परत का नामकरण किसने किया था, लियान फिलिप, किसने किया था, लियान फिलिप टीजरिक, सर दिख ना रहा होगा तो ये क्या है, टीज, टीज रिंक, टीज रिंक डी बोर्ड ने किया था, टीज रिंक डी बोर्ड ने किया था। शुष्क हवा में नाइट्रोजन, सूखा हवा जो होता है, ड्राई हवा में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है, अभी हमने डिस्कस किया था, सेवेंटी एट पॉइंट लगभग होती है। हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक है कौन सी है, अभी हमने बताया था नाइट्रोजन है। धरातल पर 50 से 90 डिग्री, सॉरी, धरातल से 50 से 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाई जाती, क्या पाई जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है। अब आप ये देखिए ये कैसे हुई, यहाँ आप देख रहे हैं भूपृष्ठ से 90 किलोमीटर क्या है, भूपृष्ठ से 90 किलोमीटर क्या है इसका हमारा हाँ, मध्य मंडल यानी मीसो मंडल। यहाँ आप देख रहे हैं रेडियो तरंग हमारे यहाँ से जाती है, फिर टकरा कर ये परिवर्तित होकर के पुनः हमारे पृथ्वी पर आ जाती है। यानी देखिए आयन मंडल के निचले भाग में लगभग 90 किलोमीटर की ऊंचाई पर जो ये स्थित है, ठीक है, रेडियो परिवर्तित तरंग आप देख रहे हैं, ठीक है, जो भी है टीवी रेडियो कार्यक्रम सब कहाँ पाए जाते हैं, आयन मंडल पाए जाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा आयन मंडल पाए जाते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्या है हमारा, हाँ क्या है, ध्रुवीय ज्योति या मेरु ज्योति या औरोरा क्या है। देखिए ध्रुवीय ज्योति या औरोरा या मेरु ज्योति, देखिए ये क्या है। देखिए रात्रि या सुबह होने के ठीक पहले क्या है, जब देख रहे हैं रात्रि या जब रात्रि होती है या सुबह होने के ठीक पहले पृथ्वी के ध्रुवों के आसमान में लाल ही वो लाल नीले हरे हरे रंग के मिश्रण से उत्पन्न जो प्रकाश होते हैं, जो भोर आप देख रहे होंगे, भोर मतलब जो सुबह देख रहे होंगे या शाम देख रहे हैं जिसे गोधूली बोलते हैं, तो उस टाइम जो आप देख रहे हैं आकाश जो होता है यानी आसमान जो होता है हमेशा तुम्हें लाल हरे नीले रंग से प्रकाश उत्पन्न दिखाई देते हैं, तो जो क्या है ये ध्रुवीय ज्योति है।
और देखिए इसका कारण क्या है, सौर पवन या अवशोषित कणों का, जो हमारे अवशोषित कण हैं वायुमंडल में उपस्थित गैसीय अणुओं के ध्रुवीय गैसीय अणुओं से घर्षण, ध्रुवीय क्षेत्रों में वान एलन पेटियों का न पाया जाना। आप देख रहे हैं कि जो उसमें है सौर पवन या अवशोषित कणों, क्या है, सौर पवन या अवशोषित कणों का वायुमंडल में उपस्थित गैसीय अणुओं से घर्षण, ध्रुवीय क्षेत्रों में वान एलन पेटियों का ना पाया जाना, इसका ये कारण है। देखिए इसके जो प्रकार है हमारे क्या है, दो प्रकार हैं। एक हमारा प्रकार उत्तरी ध्रुव पर, एक प्रकार हमारा दक्षिणी ध्रुव पर। जो उत्तरी ध्रुव पर क्या है, उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश, ये सुमेरु ज्योति अरोरा बोरेलिस। या दक्षिणी ध्रुव पर कौन है, दक्षिणी ध्रुवीय प्रकाश, ये कुमेरु ज्योति अरोरा ऑस्ट्रेलिस। देखिए इसमें कौन कौन से उत्तरी ध्रुव प्रकाश में कौन कौन से आते हैं, जो अलास्का आप देख रहे हैं, कनाडा के उत्तरी भाग, दक्षिणी Greenland and Iceland, Norway, Sweden, तो ये सब जो मोस्टली किसके हैं, उत्तरी, उत्तरी अमेरिका के पार्ट हैं, ठीक है। और ये हमारे कुछ हमारे यूरोप के भी हैं, ये सब उत्तरी ध्रुव पर है। अब ये एक बार क्वेश्चन बना है कि ज्योति वो ध्रुवीय ज्योति या अरोरा मेरु ज्योति क्या है, तो ये जो आप देख रहे हैं जो सुबह या रात्रि होती है, जो उसको ठीक होने से पहले जो आसमान में जो रंग दिखाई देते हैं वही है। इसके कारण क्या है, जो हमारा सौर पवन है या अवशोषित कणों का जो वायुमंडल में जो उपस्थित जो गैसी होती हैं उसी अणुओं से जो घर्षण होते ध्रुवीय क्षेत्रों में, तो ध्रुवीय क्षेत्रों में वान एलन पेटियों का ना पाया जाना। कौन सा ना पाया जाना, वान एलन पेटियों का ना पाया जाना। दो प्रकार होते हैं, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव। दक्षिणी ध्रुव में इसको उत्तरी ध्रुव प्रकाश बोलते हैं, उसको दक्षिणी ध्रुव प्रकाश बोलते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, देखिए ग्रीष्म काल में क्षोभ मंडल की ऊंचाई बढ़ जाती है, जबकि शीतकाल में जो शीतकाल जबकि ठंडी आती है तो इसकी जो ऊंचाई होती है घट जाती है, ये भी ध्यान रखिएगा। गर्मियों में जो क्षोभ मंडल की जो ऊंचाई होती है वो बढ़ जाती है, लेकिन जबकि ठंडी आती शीतकाल में घट जाती है। तापमंडल के निचले सतह पर कभी कभी सीरस बादल दिखाई जाते हैं। किसमें, समताप मंडल, ये क्वेश्चन पूछा गया है क्योंकि जितने भी बादल होते हैं ये हमारे किसमें पाए जाते हैं, क्षोभ मंडल में पाए जाते हैं। लेकिन समताप मंडल जो निचली परत होते हैं कौन कौन, कभी कभी सीरस बादल पाए जाते हैं, कौन से, ये एक्सेप्शन है, अपवाद है। तो इन बादलों को क्या कहा जाता है, मदर ऑफ पर्ल क्लाउड। क्या कहा जाता है, मदर ऑफ पर्ल क्लाउड कहा जाता है। ऊंचाई के साथ तापमान में एकाएक गिरावट आती है, किसमें आती है तापमान में गिरावट, मध्य मंडल फिर से ठंडा हो जाता है। आयन मंडल में डी परत परिवर्तन करती है, किसका परत करती है, न्यून आवृत्ति वाले रेडियो तरंगों का ये क्या कर देती है, परिवर्तन करती है। केनली हैविसाइड परत किसको कहा जाता है, ई परत को कहा जाता है। आयन मंडल के ई परत में उपस्थित कौन सी होती है, ध्रुवीय प्रकाश या अरोरा लाइट है, इसमें प्रेजेंट होते हैं आयन मंडल में। ऐसा पदार्थ जिसमें दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक किसी भी अनुपात में साधारण रूप से मिश्रित होते हैं क्या कहलाता है, मिश्रण कहलाता है। ये आप ध्यान में रखिएगा। यानी क्या है, जब दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक किसी भी अनुपात में मिला दो तो साधारण रूप से क्या कहलाएगा, ये मिश्रण कहलाएगा। ग्रीष्म काल में क्षोभ मंडल की ऊंचाई बढ़ जाती है, अभी हमने देखा है, जबकि शीतकाल में ये घट जाती है, फिर से वही आ गया है। देखिए जैसे मैंने आपको ये टॉपिक पढ़ा दिया वायुमंडल, तो अब आपको, अब आपको क्या करना है, आपको Ghatnachakra Purvavlokan लगाना है। तो आपको जितने मैंने टॉपिक कवर कर दिए हैं वो वो टॉपिक जैसे आप पढ़ते जाइए वैसे वैसे टॉपिक में आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लगाते जाएंगे ना, तो आपको दोबारा या दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो भी आपको कन्फ्यूजन लगे या जो भी कुछ लगे उसी टाइम आप सॉल्व कर लीजिए, या जो कुछ भी ना है तो उसी टाइम आप लिख लीजिए। एक से दोबारा रीडिंग करेंगे तो आपको क्योंकि इतना टाइम नहीं है, एक बार आप पढ़िए फिर से दोबारा आप क्वेश्चन करिए, जो जो टॉपिक पढ़ते जाइए उस, उसी टाइम आप Ghatnachakra Purvavlokan कीजिए, साथ में वो वो टॉपिक खोजिए और उसके साथ क्वेश्चन लगाते जाएंगे, तब आपको खुद लगेगा कि मुझे कितना याद हुआ है। तो इसको क्या बोलते हैं कि हमने पढ़ा, फिर इसको रिकॉल मेथड, आप जब रिकॉल मेथड के थ्रू आप एग्जाम में यही करते हैं, रिकॉल ही करते हैं, तो आप यहीं से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है, ओके। देखिए अब नेक्स्ट देखते हैं हम भारत का संविधान एवं पर्यावरण का संबंध प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष, ठीक है, प्रत्यक्ष एवं इसका अप्रत्यक्ष क्या है। देखिए जो हमारे संविधान में भी पर्यावरण के लिए हमारा दिया गया, जो कि प्रत्यक्ष भी है और अप्रत्यक्ष भी है। देखिए किसमें दिया गया है, एक तो दिया है प्रस्तावना के तहत भी पर्यावरण का अध्ययन की, मतलब पर्यावरण के से संबंध इसमें दिया गया है, और मूल अधिकारों के तहत दिया गया है, जिसमें अनुच्छेद 14, 19 और 21 का प्रयोग पर्यावरण संरक्षण के लिए किया जाता है। किसमें, याद रखिएगा पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है, 14, 19 एवं 21 का प्रयोग पर्यावरण संरक्षण के लिए किया गया है। वही अगर हम बात करें नीति निदेशक तत्वों के तहत, देखिए मैं आपको बहुत अच्छे से बताई हूँ, ये सब पॉलिटी पढ़ाया है तो मैंने बहुत ही अच्छे से आपको डिस्कस किया कि नीति निदेशक ने कौन से भाग में आता है, कहाँ से कहाँ से आर्टिकल्स में आता है, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछते हैं, तो आप अगर नहीं देखें लेक्चर मेरा देख लीजिएगा पॉलिटी लेक्चर। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, इसका जो अनुच्छेद है किसमें, अनुच्छेद 47 है और 48 का का जो संबंध है ये हमारे पर्यावरण के से संबंधित है। अब और किसमें दिया गया, मूल कर्तव्यों के तहत अनुच्छेद 51 का छह में मूल कर्तव्यों के तहत भी पर्यावरण का संबंध दिया गया है। ये आप ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन बने हुए हैं तो आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए इसमें क्या है, महत्वपूर्ण संशोधन है, महत्वपूर्ण तथ्य यानी संशोधन आप कह सकते हो, या देखिए इसमें क्या है, देखिए वन्य जीव संरक्षण संशोधन अधिनियम क्या है, वन्य जीव संस वन्य जीव संरक्षण संशोधन अधिनियम 2022, 2022 20 दिसंबर 2022 से प्रभावित हुआ। कब हुआ है, 20 दिसंबर 2022 से प्रभावित हुआ, ये अभी लेटेस्ट है। ओजोन छिद्र के लिए प्रधानता उत्तरदायी कौन सी, अभी हमने दिया गया था कौन सा गैस है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। ओजोन परत हिस्सा कहाँ पाया जाता है, समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर है। वही सब है आपका रिपीट ही हो रहा है। अब देखिए महत्वपूर्ण संविधान संशोधन है, जो संविधान संशोधन यानी कि बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में इसमें बहुत संशोधन किया गया था। तो देखिए इसमें क्या है, यह भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है कि वह प्राकृतिक वातावरण जिसके
अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव हैं, रक्षा करें और उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें। ये किसमें कहा गया है? बैल संविधान संशोधन अधिनियम, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया। तो कहाँ है? मूल कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन का छह में ये वर्ण है, जो कि अभी हमने यहाँ पे देखा है, जो कि यहीं पे हमने यहाँ पे देखा है, यहीं पे इसका, इसमें क्या मेंशन है ये इसमें दिखा भी दी गया है। अब देखिए इसमें अड़तालीस का में क्या कहा गया है, अड़तालीस क्या है? ये राज्य की नीति निर्देशक, राज्य के नीति निदेशक तत्वों, इसमें क्या कहा गया है? राज्य, राज्य देश के पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन का और वन तथा वन जीवों की रक्षा करने का प्रयास करें। जो राज्य है, राज्यों के लिए क्या कहा गया है कि जो पर्यावरण जो संरक्षण है तथा संवर्धन का और वन तथा वन जीवों की रक्षा करने का प्रयास करेगा। अब देखिए वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर कई बार पूछा गया है, इसी की डेट भी पूछ लिया गया, कौन सी डेट है? उन्नीस सौ बहत्तर। इसमें लागू करने का जो कारण क्या है, वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस उद्देश्यों की पूर्ति करना। क्या है? वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस के उद्देश्यों की रक्षा करना और संपूर्ण भारत में ये लागू हुआ है। अब देखिए इसमें जो प्रमुख संशोधन हुआ है जनवरी 2003 में, कब हुआ है? जनवरी 2003 में वन्य जीव संरक्षण संशोधन अधिनियम 2002 उसको बोला गया है, ठीक है, ये आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए जो हमारा हुआ है, जो अभी हमने लेटेस्ट अभी हमने देखा था वन्य जीव संरक्षण संशोधन अधिनियम 2022 के तहत संरक्षण से संबंधित कुल चार अनुसूचियां हैं, कुल चार अनुसूचियां हैं। देखिए प्रथम अनुसूची में क्या रखा गया, आप देखिए वन्य जीव प्रजातियां जिन्हें उच्चतम संरक्षण का उच्चतम स्तर का संरक्षण प्राप्त है, यानी कि जो अनुसूची वन में वही जीव रखे जाएंगे जिन्हें बहुत ज़्यादा आवश्यकता है उसके रख रखाव की, ठीक है। और अनुसूची दो हमारी क्या क्या बोलती है, वन्य जीव प्रजातियां जिन्हें अपेक्षाकृत कम, इन्हें इनसे कम संरक्षण प्राप्त हो, वो दो में रखा गया है। अब इसमें तीन में कौन सा रखा गया है, संरक्षित वनस्पति प्रजातियाँ कौन सा रखा गया है तीन में, संरक्षित वनस्पति प्रजातियाँ। चार में कौन सा दिया गया है, साइट्स के परिशिष्टों में सूचीबद्ध प्रजाति, जो साइट्स में अभी आपको आगे चलकर मैं बताऊंगी साइट्स है क्या, साइट्स के परिशिष्टों से सूचीबद्ध प्रजातियां हैं, ये रखा गया अनुसूची चार में। याद रहेगा अनुसूची वन में वही रखे जाते हैं जो जिनको ज़्यादा देखभाल की जरूरत है, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए क्या है हमारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी।
नेक्स्ट देखिए क्या है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, ये भी डेट इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछ लिया जाता है। ये क्या है आप देखिए, ये कब लागू किया गया है, जब आप देख रहे हैं उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस दुर्घटना हो गया था। कब हुआ था? दो हज़ार तीन दिसंबर में हुआ था। ये डेट भी पूछ लिया जाता है कि भोपाल गैस दुर्घटना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। तो तभी के बाद हाँ, तभी से पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लाया गया था उन्नीस सौ
में लाया गया था। ठीक है, इसका जो अन्य नाम क्या है, छाता विधान है। क्या अन्य नाम है? छाता विधान है और संपूर्ण भारत में ये लागू है। अधिनियम को पारित करने का, करने का भारत का उद्देश्य, यानी कि ये अधिनियम पूरे भारत में, ए, में पारित हो जाए, इसका उद्देश्य है। इसका उद्देश्य और क्या है, देखिए, मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन 5 से 16 जून 1972 में स्टॉकहोम के निर्णयों के का क्रियान्वयन करना है। क्या करना है, जो हमारा अभी देखा था मैंने स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था 1972 में, जो भी उसमें निर्णय लिया गया था उसी को, उसी को कार्यों में लाना था, इसका ये मुख्य उद्देश्य था। आप ध्यान में ऐसे रख सकते हैं, मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, ठीक है, ये आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए क्या है नेक्स्ट, देखिए क्या है नेक्स्ट, क्या है राष्ट्रीय वन नीति। क्या है राष्ट्रीय वन नीति। देखिए इसका, देखिए इसका मैं नेक्स्ट लेक्चर कंटिन्यू करूंगी। अभी आप जितना पढ़ा रही हूँ उसको आप डे टू डे आप क्या करिए, जैसे जैसे पढ़ते जाइए वैसे वैसे आप क्वेश्चन लगाई जाइए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जरूर लगाइए। और लेक्चर देखने के बाद आप फीडबैक जरूर शेयर करिए कि आप लेक्चर कैसे लगा, जो भी आपका, आपकी क्वेरी रहेगी आप जरूर और कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा। ओके फ्रेंड्स, thank you. आज के लिए इतना ही करते हैं।